नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार में। देखिए, कल रविवार का दिन 9 जून है और एक बार फिर से नरेंद्र मोदी तीसरी बार पीएम पद की शपथ लेंगे। उनके साथ कई और चेहरे मंत्री पद की शपथ लेंगे। कौन-कौन वो हो सकते हैं उस पर तो हम बातचीत करेंगे ही, लेकिन साथ ही देखिए कल शपथ ग्रहण समारोह है और उसके पहले कैसे जदयू जो है वो प्रेशर पॉलिटिक्स खेल रही है। अब नीतीश कुमार को पीएम बनाने की बात केसी त्यागी ने आज कह दी, कहा कि विपक्ष के तरफ से ऑफर भी मिला था। इसके अलावे पार्टी के कई नेताओं ने जो बयान दिए हैं उस पर भी बात करेंगे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बिहार में विपक्षी खेमे में भी सब कुछ ठीक तो दिखाई नहीं दे रहा है। एक तरफ तेजस्वी यादव दिल्ली से बिहार जब लौटेंगे तो जितने भी लोकसभा के प्रभारी हैं उन सभी के साथ समीक्षा बैठक करेंगे और जिस तरीके से रोहिणी आचार्य विश्वासघात और भीतरघात की बात कर रही हैं तो कई नेताओं पर कार्रवाई की बात भी सामने आ रही है। क्या वो रीतलाल यादव सामने होंगे या फिर मढ़ौरा के विधायक जितेंद्र राय? इसके बाद भी एक और खबर जिस तरीके से आज बिहार की राजनीति में तय रही है वो है पप्पू यादव की। पूर्णिया की सीट उन्होंने निर्दलीय जीत ली, लेकिन आज जिस तरीके के उन्होंने बयान दिए हैं उसमें तेजस्वी यादव को अहंकारी बता दिया है। विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं और वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। सबसे पहला जो कमेंट है वो इसी पर लेंगे कि नीतीश कुमार को विपक्षी खेमे ने पीएम पद का ऑफर किया था और कोई अलग नेता नहीं बोल रहे हैं, जो बोल रहे हैं जेडीयू के वरिष्ठ नेता केसी त्यागी कह रहे हैं।
इसीलिए केसी त्यागी से ये बयान दिलवाया गया कि नीतीश कुमार को इंडी गठबंधन की ओर से पीएम पद का ऑफर था और ये बयान ऐसे समय आया जब अगले दिन शपथ होना है प्रधानमंत्री का, मंत्रिमंडल का गठन होना है, उसके ठीक 24 घंटे पहले ये बयान आया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसके कई निहितार्थ हैं।
हम्म।
एक तो ये तय बात है कि शरद पवार को ये जिम्मेवारी दी गई थी कि आप एनडीए के जो घटक दल हैं उनसे कुछ लोगों से संपर्क कीजिए ताकि हम बहुमत में आ सकें।
हम्म। हम्म।
शरद पवार ने नीतीश कुमार और एक और कोई नेता थे उनसे बात करने से इनकार कर दिया कि हम उनसे बात नहीं करेंगे, दूसरे कोई बात करें, मैं नहीं बात करूंगा।
अच्छा, नहीं करेंगे, हम्म।
तो ये एक बात हो गई।
नीतीश कुमार से इतनी नाराजगी शरद पवार की क्यों हो गई?
इसलिए कि वो छोड़ करके चले गए, गठबंधन शुरू किया उन्होंने और बीच में ही छोड़ करके वो चले गए।
अच्छा, हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए शरद पवार की नाराज़गी है कि जो आदमी साथ चलने को तैयार नहीं है उस उसको फिर क्यों लाना और उस पर भरोसा क्यों करना, ये उनकी नाराज़गी की वजह थी।
हम्म। हम्म। क्यों करना, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और तो अब किसने बात की ये उन्होंने नहीं बताया त्यागी जी ने।
हम्म।
और ये तय मानिए, उनका जो चरित्र है नीतीश कुमार का, प्रधानमंत्री पद का सब ऑफर उनको जब भी मिलेगा वो सब कुछ छोड़ के दौड़े चले जाएंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री के लिए ही तो इतना सारा उन्होंने सब तामझाम किया था।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
इंडी गठबंधन की बैठक बुलाना, उसमें सक्रिय होना, फिर मन अनुकूल पद वहाँ नहीं मिला, वहाँ कांग्रेस हावी हो गई तो वहाँ से किनारे हो जाना, फिर कभी राजद के साथ जाना, ये सारा तिकड़म इसीलिए था कि विपक्ष किसी न किसी तरह उनको अपना नेता मान ले और इस देश में वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हो जाएं।
हम्म। हम्म। मान लो। हम्म।
उसके पहले का आप याद कीजिए, ये जदयू के नेताओं ने ये प्रचारित किया था कि पीएम मटेरियल हैं, नीतीश कुमार में पीएम मटेरियल है।
हम्म।
और उतना ही नहीं, उस समय भाजपा भाजपा के भी कई नेता सुर में सुर मिला के ये गा रहे थे कि पीएम मटेरियल तो हैं नीतीश कुमार, नीतीश कुमार बेहतर प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
हम्म बिल्कुल है। हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब कुछ करने के बाद भी जब उनको वजन नहीं मिला, जगह नहीं मिली विपक्षी खेमे में, तब अब वो ये अंतिम अस्त्र के रूप में ये इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि कम से कम कुछ सम्मानजनक मंत्रिमंडल उनको मिल सके।
हम्म। मिल जाए।
ये दबाव की राजनीति है, एक टैक्टिस वो अपना रहे हैं।
हम्म।
दूसरी ओर नीतीश कुमार क्या कर रहे हैं, प्रधानमंत्री के चरण छू रहे हैं भरी सभा में, कोई उसमें संकोच उनको नहीं हो रहा है।
हम्म। चरण छू रहा है। हम्म।
और दूसरी ओर उनके महासचिव बयान दे रहे हैं कि पीएम का ऑफर मिला हुआ है।
ऑफ़र हम्म।
तो ऑफर मिला हुआ है तो यहाँ क्यों चरण छूने के लिए आप हैं भाई?
हम्म।
जाइए प्रधानमंत्री बनिए, देश आपका भी देखे कि बिहार में आपने जो कुशलता दिखलाई है वो एक बार देश को भी लाभ मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक सोसा है, पॉलिटिकल स्टंट है, दबाव की राजनीति है, ताकि प्रधानमंत्री और भाजपा दबाव में रहे और उनके मन के मुताबिक मंत्रिमंडल मिल जाए, विभाग मिल
हम्म। रवि रंजन जी, आप को कितनी सच्चाई दिखती है केसी त्यागी के इस बयान में?
नहीं, केसी त्यागी ने जो कहा है वो पूरी तरह से राजनीतिक बयान है और नीतीश कुमार तीन चार दरवाजे हमेशा खोल के रखते हैं।
हम्म। हम्म। रखते हैं। हम्म।
उनको जब भी मौका मिलेगा वो ये ये गठबंधन छोड़ के वो भाग जाएंगे और इसके लिए कोई ना कोई बहाना ढूंढ के रखते हैं।
हम्म।
अब एक तो सबसे बड़ा हथियार उनके पास है कि विशेष राज्य का दर्जा मिल जाए, वो जब भी इस तरह का कोई मौका आता है तो इसको उछाल देते हैं।
हम्म।
एक बार तो उन्हीं के सरकार के मंत्री और वरिष्ठ मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा था कि अब ये मांग हम नहीं रखेंगे, लेकिन फिर दोबारा ये मांग हो तो वो अपने रास्ते खोल के रखते हैं। दूसरा, आज कांग्रेस के तमाम बड़े नेताओं ने नेशनल चैनल पर बैठ के कहा है कि हम लोगों में से किसी ने उनको कोई ऑफर नहीं दिया है, तो किसने दिया?
नहीं दिया।
और ये तो लोग चैलेंज कर रहे हैं कि आप बताइए, नाम बताइए।
हम्म। हम्म।
लालू प्रसाद यादव ने और उनकी पूरी पार्टी ने कहा है कि ये जो आप कह रहे हैं तो ये जुमलेबाजी करना छोड़िए और नाम बताइए किसने आपको कहा।
हम्म।
हो सकता है आपने ऑफर दिया हो,
हाँ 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 हाँ
आपने ऑफ़र दिया हो, ये ये ज़रूर हो सकता है।
जेल से केजरीवाल का फोन आया।
<laughs> केजरीवाल केजरीवाल ने दिया हो। तो ये नीतीश कुमार बता नहीं रहे हैं कि भाई उनको किसने ऑफर दिया।
हम्म।
तो ये भी एक रास्ता है कि जब मन करेगा कि हमको तो वहाँ से ऑफर था तो आपके लिए हमने छोड़ दिया, अब हम जा रहे हैं वहाँ।
हम्म। हम्म।
तो ये एक रास्ता बना के रखा है उन्होंने।
ये ये मंत्रिमंडल में ज़्यादा ज़्यादा जगह पाने की भी एक कोशिश है, क्योंकि जेडीयू के कई नेताओं के तरफ से बयान भी आने लगे।
हाँ।
आनंद मोहन ने तो रेल मंत्रालय की मांग कर दी, अब तीन चार मंत्रालय की बात चल रही है। इस ये प्रेशर पॉलिटिक्स करके कितना वो जगह बना पाए?
एकदम ये प्रेशर पॉलिटिक्स है, लेकिन 12 सांसदों के साथ ये गठबंधन में शामिल हैं और 12 सांसद माने पाँच का भी अनुपात रखिए, पाँच एक का, तो दो हुआ, दस, पाँच दूनी दस, और दो और तो एक राज्य मंत्री मिल सकता है, बहुत होगा तो दो मंत्री और एक राज्य मंत्री इनको मिल सकता है नियम के हिसाब से जो बनेगा।
हम्म। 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 हम्म।
अब तो देखना होगा कि किस तरह की डील कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन चंद्रबाबू नायडू के सोलह हैं।
हम्म।
अगर भारतीय जनता पार्टी को अनेक बिहार से कोटा में अगर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को ले तो गिरिराज सिंह ऑलरेडी मंत्री हैं, हालांकि आर के सिंह केंद्रीय मंत्री थे, वो हार गए, लेकिन कृषि मंत्री रह चुके हैं वो राधा मोहन सिंह, तो राधा मोहन सिंह की भी एक दावेदारी बनती है।
हम्म। हम्म। राधा मोहन।
तो बिहार के कोटे से कितने मंत्री बनेंगे? क्या सारे बिहार के लोग मंत्री बन जाएंगे? ये संभव नहीं है।
अश्विनी चौबे भी राज हाँ।
अश्विनी चौबे भी हैं। तो ये देखिए, नीतीश कुमार ये कोशिश में है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने लोगों को मंत्रालय में घुसाएं।
हम्म।
उसमें दो नाम और एक नाम जुड़ गया जो हम लोग कल बातचीत कर रहे थे कि कर्पूरी ठाकुर के बेटे रामनाथ ठाकुर को मंत्री बनाया जा सकता है, एक नाम वो हो सकता है संजय झा के अलावा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आज नीतीश कुमार के सबसे चहेते जो उनके ही क्षेत्र से लड़ते हैं कौशलेंद्र की चर्चा छिड़ गई है कि कौशलेंद्र को भी मंत्री बनाया जाएगा।
नरेंद्र कुमार। हम्म। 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 हम्म।
तो नीतीश कुमार ये प्रस्ताव रख सकते हैं कि चूँकि उनके जो दो सबसे चहेते हैं, एक तो कौशलेंद्र हैं और एक संजय झा हैं, और रामनाथ ठाकुर को इसलिए कि बिहार में जातिगत समीकरण को अगर ठीक करना है तो वो तो प्रधानमंत्री मोदी भी चाहेंगे, क्योंकि यही पासा चल के उन्होंने इस चुनाव में हवा बदलने की कोशिश की थी कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देकर।
हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर के बेटे को मंत्रालय देने में उनको भी कोई परहेज नहीं होगी।
हम्म।
तो नीतीश कुमार का तो तीन नाम पहले से ही हैं, तो अब वो ज़्यादा की गुंजाइश उनके पास है नहीं और इससे ज़्यादा वो डील कर भी नहीं पाएंगे।
हम्म। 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 तो नीतीश कुमार कहा जाता है कि पिछड़े और अति पिछड़े की राजनीति ज़्यादा करते हैं। ललन सिंह, संजय झा, देवेश चंद्र ठाकुर, तीनों अगड़ी जाति के। अब जाहिर है तीनों को तो मंत्री वो बनाएंगे नहीं। रामनाथ ठाकुर, सुनील कुशवाहा और कौशलेंद्र कुमार, आपको लगता है कि ये जो छह नाम चल रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा भारी कौन पड़ेगा?
एक रामनाथ ठाकुर की पूरी संभावना है, संजय झा की भी पूरी संभावना है, और एक कोई और नाम हो सकता है, उसमें कौशलेंद्र भी हो सकते हैं, सुनील कुशवाहा भी हो सकते हैं, या और भी कोई हो सकता है।
हम्म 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 हम्म
मगर क्योंकि इनका तो जो लौ कुश समीकरण था वो चुनाव में ध्वस्त हो गया, वो काम नहीं आया कहीं, तो इसलिए हो सकता है कि फिर उस कॉम्बिनेशन को फिर से अपने साथ जोड़ने के लिए ये एक मंत्री पद दें, उस जाति के किसी नेता को सांसद को बनाया जाए मंत्री, तो ये वो कर सकते हैं।
हम्म ध्वस्त हो गए। हम्म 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 हम्म। और इसके अलावा जो सहयोगी पार्टी है उसमें चिराग और जीतन राम मांझी के नाम की तो चर्चा है ही। क्या उपेंद्र कुशवाहा पर कुछ बात बनते दिखाई दे रही है?
उपेंद्र कुशवाहा को भी बनाया जा सकता है अगर राज्यसभा में उनको ले जाया जाए तो ऐसे अभी शपथ दिला दिया जाएगा, फिर छः महीना समय रहेगा उसमें वो राज्यसभा जा सकते हैं, तो वो भी हो सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
चिराग पासवान का तो लगभग तय ही है, वो उनको होना ही है, जीतन राम मांझी को भी होना ही है।
तय हम्म हम्म। अब बीजेपी में चेहरा बदलेगा कि वही रहेगा, ये देखना होगा।
कि नहीं, बीजेपी में चेहरा बदलेगा क्योंकि बीजेपी के नेताओं का परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहा है, प्रधानमंत्री नाखुश रहे हैं।
हम्म
हालांकि देखा जाए तो प्रधानमंत्री का भी वोट बहुत कम आया, डेढ़ लाख से जीते हैं, तो उस हिसाब से उनसे भी जनता वहाँ खुश नहीं है, तो इसलिए हो सकता है कि पुराने चेहरे रिपीट कर दिए जाएं कि कोई सवाल न उठे कि भाई वहाँ इतना कम आया तो वो फिर से पद पर आ गया, हमारे यहाँ वोट कम मिला तो हमको हटा दिया गया, तो ये सवाल ना उठे इसलिए रिपीट भी हो सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
मगर हमको लगता है कि कुछ नए चेहरों को ज़रूर जगह मिलेगी।
जगह मिलेगी।
एक तो आर के सिंह वाली जगह खाली ही है, अश्वनी चौबे वाली भी जगह खाली है, दो दो सीट तो खाली ही है, तो वो तो सीट भी हार गए वो, तो इन दोनों जगह पर नए चेहरे ज़रूर दिखेंगे।
हम्म खाली अश्विनी चौबे वाले। हम्म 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 जरूर दिखेंगे। अब बात कर लेते हैं जरा पप्पू यादव के बयान की। आज पप्पू यादव ने बयान दिया है कि तेजस्वी यादव में अहंकार नहीं होता तो 20 से 25 सीटें हम जीत सकते थे। अब दिल्ली जा रहे थे, उस दौरान एयरपोर्ट पर उनका ये बयान है। अब इसके क्या मायने निकाले जाए?
नहीं, देखिए, बिहार में ये बात तो बहुत तेज़ी से ये चर्चा में है और सियासी गलियारे में ये ज़्यादा जोर पकड़ रहा है, पकड़ रही है ये बात कि तेजस्वी यादव 24 प्रत्याशियों को खड़ा करके चुनाव लड़े और धुआंधार प्रचार किया, लेकिन उसका उनका स्ट्राइक रेट क्या है?
हम्म
24 में से चार जीते, तेईस में से तेईस में से चार जीते हैं और चिराग पासवान पाँच में से पाँच जीते हैं।
तेईस में चार पांच जीते,
अगर दो युवा नेताओं को देखें तो एक हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट है और इनका तो माने आप क्या इतना कम है कि चार परसेंट।
बहुत कम है।
तो पप्पू यादव ने जो बात कही है, एक तो पप्पू यादव पहले से ही इनको चैलेंज करते रहे और चैलेंज करके वो जीते हैं वहाँ पर।
हम्म
तेजस्वी यादव ने वहाँ की सभा में जाकर कहा है कि इनको वोट मत दीजिए, हमको दीजिए चाहे मत दीजिए, किसी को दे दीजिए, एनडीए को भी दे दीजिए, ये उन्होंने कहा।
मत दीजिए किसी को। हम्म
लेकिन वहाँ की जनता ने तेजस्वी यादव को जवाब दिया और पप्पू यादव को जिताया।
हम्म
तो जो जनता की बात ये लोग कहते हैं कि जनता ने जवाब दिया, तो उसी जनता ने तेजस्वी यादव को भी जवाब दिया है।
हम्म हम्म।
और इनके चार प्रत्याशी जीते हैं। इनकी बहन जो है वहाँ से हार गई, जहाँ पूरा परिवार कैंप किए हुआ था छपरा सारण में, छपरा वहाँ पर ये लोग पूरा कैंप किए हुए थे, लालू प्रसाद खुद बैठे थे वहाँ पर, लेकिन वो सीट भी ये लोग हार गए।
हम्म सारण से। हम्म। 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 हम्म।
तो अब ये कहना कि माने हवा है, लहर है और ये सब हो गया, तेजस्वी यादव को जो पप्पू यादव ने कहा है वो ठीक कहा है। पप्पू यादव ने जो चैलेंज किया था उसमें वो जीते हैं और उनका बनता है वो कहने का।
हम्म। हम्म।
निश्चित रूप से पप्पू यादव को गठबंधन में ये रखे रहते, कोई जगह मिली रहती तो वो रिजल्ट थोड़ा और ज़्यादा आ सकता था।
हम्म। बेहतर होता बिल्कुल।
लेकिन ये परिवार नहीं चाहता कि कोई दूसरा यादव, खास तौर पे कोई नौजवान कोई खड़ा हो, तो किसी यादव को ये लोग देखना नहीं चाहते हैं।
हम्म खड़ा हो बिहार में। हम्म।
तो एक यादव उन्हीं की पार्टी में अभी नाराज़ चल रहे हैं, जिन्होंने कहा था कि दीदी अगर चाहेंगी तो हम चुनाव लड़ेंगे।
हम्म हम्म।
माने वो बार बार पहले से कह रहे थे कि दीदी कहेंगी तो हम लड़ेंगे, तो दीदी ने नहीं कहा, वो खुद खड़ी हो गई।
हम्म।
तो दानापुर दानापुर से वो विधायक हैं, हाँ, तो वो उनकी बात कर रहे हैं, तो वो उन, उन पर कार्रवाई, जो जब भी आप कह रहे थे कि उन पर कार्रवाई हो सकती है, तो पार्टी के भीतर ही कई यादव ऐसे हैं।
दानापुर विधायक की बात कर रहे हैं आप। विधायक हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
राम लख रामकृपाल यादव क्यों भागे? क्योंकि उनको क्रश किया जा रहा था, इसलिए छोड़ कर गए।
हम्म। हम्म।
तो पप्पू यादव ने जो सवाल खड़ा किया है उस पर आरजेडी को आत्ममंथन करने की जरूरत है।
फिर सवाल यही है कि क्या पप्पू यादव ने जो बात कही है, जो अहंकार की बात कही है, क्या तेजस्वी यादव उससे बाहर निकल जाएंगे आगामी विधानसभा से पहले?
खास।
पप्पू यादव ने तेजस्वी यादव को आईना दिखा दिया है और अपनी ताकत का एहसास करा दिया है।
हम्म।
तो अब तेजस्वी यादव के लिए संकट और बढ़ने वाला है, अभी पूरे राजद पार्टी के लिए बढ़ने वाला है।
हम्म।
आप देखिए, राजद क्षेत्रीय दल है और क्षेत्रीय में भी वो सिमट के अति क्षेत्रीय हो गई, लघु क्षेत्रीय हो गई है।
हम्म। हम्म।
उसकी जीत कहाँ कहाँ से हुई? एक पाटलिपुत्र, एक बक्सर, एक जहानाबाद, एक औरंगाबाद, यानी ये तीनों क्षेत्र लगभग सटे हुए हैं, चार चार क्षेत्र, तीन तो एकदम सटे हुए हैं और एक थोड़ा सा उधर है।
हम्म। हम्म। चार छः हाँ चार। हैं।
तो बस यहाँ तक ये सिमट के इनका प्रभाव रह गया है। और अढ़ाई सौ से ज़्यादा इन्होंने सभाएं की, खूब घूमे, खूब ये हुआ और खूब भीड़ भी आती थी उनकी सभाओं में, मगर उसका रिजल्ट ये रहा।
हम्म। हम्म।
और दूसरी ओर जो उस गठबंधन के सहयोगी दल थे उनके, जिनको इन्होंने अंत अंत तक एकदम दबा कर रखा और उपेक्षित रखा, अपने साथ मंच पर चढ़ने नहीं दिया, उन लोगों का प्रदर्शन इनसे बहुत ज़्यादा बेहतर रहा।
हम्म। हम्म। बहुत बेहतर। हम्म हम्म।
माले को तीन सीट मिली बहुत नाक रगड़ने के बाद, और उसने दो सीटें जीत ली और वो भी एक केंद्रीय मंत्री को हरा दिया।
दो जीत गए। हम्म। हम्म।
तो माले का स्ट्राइक रेट तो सबसे ऊपर है।
हम्म।
कांग्रेस को इन्होंने बहुत बहुत रगड़ने के बाद अंत में जा कर के
नौ सीट दी। हम्म।
नौ सीट हम्म।
नौ सीट दी और नौ सीट में उसने भी तीन सीट जीत ली, तो उसका भी स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा है राजद से।
तीन जीत ली। हम्म।
तो सबसे गठबंधन में सबसे बुरा स्ट्राइक रेट तो राजद का है।
हम्म। हम्म।
तो अब विधानसभा चुनाव में उनके लिए बहुत बड़ा सरदर्द होने वाला है, क्योंकि अब दलों ने उनकी ताकत समझ ली है।
हम्म। हम्म।
जिनके भरोसे वो चुनाव की बैतरनी पार करना चाहते थे वो तो खुद डूबने डूबने को है। तो इसलिए अब वो उनके दबाव में नहीं रहेंगे और वो सीटें अब ज़्यादा मांगेंगे विधानसभा चुनाव में।
हम्म।
तो उसमें राजद को अब झेलने के लिए तैयार रहना चाहिए।
लेकिन सच्चाई तो ये भी है कि लोकसभा में भी चेहरा बिहार में तेजस्वी ही थे, विधानसभा में भी चेहरा तेजस्वी ही होंगे।
होंगे, मगर अब उनका वो प्रभाव नहीं रहेगा और वो जो सहयोगी दल हैं वो अब उतना दबाव में भी उनके नहीं रहेंगे।
नहीं रहेगा। हम्म।
वो अब वो डटेंगे, जैसे पप्पू यादव डट गए वैसे सहयोगी दल अब डटेंगे विधानसभा टिकट बंटवारे के समय।
हम्म। हम्म।
तो अब उनकी मनमानी नहीं चलेगी, उनकी निरंकुशता नहीं चलेगी।
हम्म।
और जैसा पप्पू यादव ने कहा कि उनके अहंकार की हार हुई है, अगर एक सीट वो दे ही देते वहाँ तो उसे कुछ नहीं बनने बिगड़ने का था, तब ए, ए, वहाँ जाती।
हम्म। कुछ नहीं हाँ एक सीट एक्स्ट्रा आती इंडी गठबंधन को। हम्म।
और शुरू से ही लग रहा था कि वो जीतने वाले हैं पप्पू यादव वहाँ से जिस तरह का।
हम्म। जीतेंगे। हम्म। हम्म। नहीं, बीमा भारती की तो जमानत ऐसी जब तो शायद उन्होंने सोचा भी नहीं होगा।
तो यही तो जो सबसे प्रतिष्ठा वाली सीट थी राजद की, वो सीट राजद जमानत गंवा बैठी वहाँ।
हम्म। हम्म सत्ताईस हजार वोट आए।
तो अब इससे शर्मनाक हार कोई और हो नहीं सकती है।
इसमें हम्म।
और इसीलिए आप देखिए कि चुनाव परिणाम के बाद से तेजस्वी बड़े बुझे बुझे से दिख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
पहले जहाँ संविधान और बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, अब वो बातें उनकी नहीं निकल रही हैं, सुनने में नहीं आ रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो समझ गए हैं कि ये हमारे अनुकूल समय नहीं है और वो समस्या बढ़ेगी अभी।
ए, ए, एक बात ये सामने आ रही है कि दिल्ली से जब तेजस्वी यादव लौटेंगे तो तमाम लोकसभा के प्रभारियों के साथ समीक्षा बैठक करेंगे और रोहिणी आचार्य जो लगातार सोशल मीडिया पर लिख रही हैं कि कटनी होगी, छटनी होगी, विश्वासघात और भीतरघात करने वालों की पहचान हो रही है, कई विधायकों पर भी कार्रवाई की बात सामने आ रही है। आपको क्या लगता है कि विधानसभा से पहले इतना बड़ा रिस्क तेजस्वी यादव उठा पाएंगे?
हमको नहीं लगता है, क्योंकि हमने लालू यादव का भी ज़माना देखा है।
हम्म। हम्म।
हर चुनाव में हार के बाद ऐसे होता था कि समीक्षा होगी और हम ये करेंगे और वो करेंगे, और ना बैठक तक नहीं करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
माने सम, कार्रवाई तो छोड़ दीजिए, बैठक तक नहीं होती थी कि क्यों कहाँ हारे और कहाँ जीते, कि तो वजह क्या रही। तो अब तेजस्वी के हाथ में कमान है तो हो सकता है कि वो बैठक करें, मगर कार्रवाई करेंगे अभी ये मुझे नहीं लगता है, क्योंकि कार्रवाई करेंगे और सर पर विधानसभा चुनाव है, तो इसलिए वैसे ही उनको लेकर के पार्टी के अंदर असंतोष है, तो वो असंतोष का बुलबुला एक बार फूटेगा तो फिर कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। सुना। हम्म। मुश्किल हो जाएगा।
सहयोगी दल अलग तीर कमान लेकर के खड़े हैं एकदम, तो इसलिए हमको नहीं लगता है कार्रवाई होगी। कुछ चिट्ठी पत्री होकर के और मामला रफा दफा कर दिया जाएगा।
रफा दफा हो जाएगा। हम्म, आपको भी यही लगता है?
देखिए, तेजस्वी यादव और मैं, मैंने नई आरजेडी है तेजस्वी यादव के नेतृत्व में, और बेटी जब ट्वीट करती है तो बिहार की राजनीति में भूचाल आता है।
हम्म। हम्म।
उस बेटी के ट्वीट पर ही नीतीश कुमार ने पाला बदल लिया था। एक ट्वीट उन्होंने किया था, उसके बाद नीतीश कुमार ने पलटी मार ली थी।
हम्म। हम्म।
तो अब फिर उन्हीं की उन्हीं का एक ट्वीट है। तो अब ये भाई बहन सब मिल के पार्टी चला रहे हैं और नौजवान लोग हैं, तो ये लोग अपना तेवर दिखाएंगे पार्टी में।
अच्छा। हम्म।
पुराने लोग तो अब पार्टी में कोई कुछ बोलता नहीं, माने अब्दुल बारी सिद्दीकी जैसे सीनियर लीडर चुपचाप किनारे खड़े हैं और देख रहे हैं।
हम्म।
जगदानंद सिंह भी जैसे कि वो अज्ञातवास में चले गए हैं, वो कुछ बोलते नहीं हैं। तो रघुवंश बाबू के ज़माने में जब कुछ बोलने वाले थे तो उनको साइडलाइन किया गया था, अब तो वो रहे नहीं।
हम्म।
तो पार्टी अब बिल्कुल नया रूप ले चुकी है। तेजस्वी यादव, उनकी बहन, उनके भाई, हालांकि वो उनका एक अलग मिजाज है, लेकिन यही लोग पार्टी चला रहे हैं।
हम्म।
तो हमको तो ये लगता है कि इस चुनाव में जो हार हुई है और उसको उस खींच को निकालने के लिए कुछ लोगों पर कार्रवाई हो सकती है।
हम्म।
ये जो रोहिणी आचार्य जो बोल रही हैं, उनमें छपरा के ही उस इलाके के एक विधायक हैं, उनके नाम की चर्चा है।
हम्म।
और रीतलाल यादव जो यहाँ दानापुर से हैं, इनके नाम की चर्चा है।
दानापुर से।
रीतलाल यादव को टिकट नहीं मिला तो वो चुपचाप घर पर बैठ गए। इन उन आरोप है कि उन्होंने कोई मेहनत नहीं किया।
हम्म। हम्म।
और छपरा के वहाँ के विधायक जितेंद्र, हाँ हाँ, लेकिन इन लोगों ने कहा कि भीतरघात हुआ है, क्योंकि सुनील सुनील सिंह तो सारा कैंपेनिंग को देख रहे थे वही, और एक एक चीज़ पर वो उनकी नज़र थी।
जितेंद्र राय, लेकिन वो तो पूरा घूम रहे थे, पूरा दम लगा रहे थे। हम्म। पर्दे के पीछे। हम्म।
तो सुनील सिंह ने कोई फीडबैक दिया होगा कि मैंने उन पर नज़र रखनी चाहिए, तो एक कार्रवाई उन पर। तो अब अब ये जो नई आरजेडी है, लालू प्रसाद वाली तो है नहीं, तो लालू प्रसाद यादव भले कोई कार्रवाई करने के मूड में ना हो, लेकिन ये लोग कुछ कर सकते हैं, ऐसा लगता है।
ऐसा लगता है कि कुछ मतलब कि जो नई राजद है उसमें क्या हो जाएगा कुछ ज़्यादा कहा नहीं जा सकता। हालांकि कल रविवार का दिन है और नरेंद्र मोदी एक बार फिर से तीसरी बार शपथ ग्रहण करेंगे प्रधानमंत्री पद का। हालांकि उस इस बार उनके लिए राह आसान नहीं होने वाली है। पहले तो बीजेपी का बहुमत होता था, इस बार एनडीए गठबंधन जो है वो सरकार में है और इसी वजह से प्रेशर पॉलिटिक्स भी देखने को मिला मिल रहा है। नीतीश कुमार की पार्टी के तरफ से जो वरिष्ठ नेता हैं वो किस तरीके के बयान लगातार दे रहे हैं वो भी हम देख रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच में मंत्रिमंडल में कौन चेहरा होगा इसकी चर्चा और तेजस्वी यादव की पार्टी राजद किन पर कार्रवाई कर सकती है इसकी चर्चा भी जोरों पर है। बने रहिएगा हमारे साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।